नमस्कार, HTV NEWS के स्पेशल कोरोना बुलेटिन के साथ मैं हूँ मोहम्मद सादिक हुसैन। जैसा कि आपको मालूम है कि इस खास बुलेटिन में हम आपको कोरोना संक्रमण के हालात से रूबरू कराते हैं। रोज की तरह आज भी इस बुलेटिन में कोरोना संक्रमण की देश, प्रदेश और कुछ महत्वपूर्ण जिलों की स्थिति के बारे में बताएँगे। साथ ही बिहार और खास तौर से उत्तर बिहार के महत्वपूर्ण जिलों में पिछले 24 घंटे के अंदर कैसे हालात उत्पन्न हुए हैं, ये भी बताएँगे। अपने देश भारत में वैश्विक महामारी कोरोना की दूसरी लहर की क्या स्थिति है, यह हमें बखूबी मालूम है, यह किसी से छुपी हुई नहीं है। अगर मौत के आंकड़ों पर नजर डालें तो यह निरंतर बढ़ता ही जा रहा है। देश में अब तक एक करोड़ पंचानवे लाख संतावन हजार चार सौ संतावन कोरोना संक्रमण के मामले सामने आ चुके हैं, जिनमें अगर एक्टिव केस की बात करें तो तैंतीस लाख उनचास हजार छह सौ चौवालीस मामले सामने आए हैं, जबकि दो लाख पंद्रह हजार पांच सौ बयालीस लोगों ने इस महामारी की वजह से अपनी जान गंवा दी है। वहीं अब तक एक करोड़ उनसठ लाख बानवे हजार दो सौ इकहत्तर लोग हिंदुस्तान में ऐसे भी हैं जिनकी रिकवरी हो चुकी है, यानी ये लोग ठीक हो चुके हैं। अब आइए फटाफट अपने सूबे बिहार में कोरोना संक्रमण की क्या कुछ स्थिति है उसके आंकड़ों पर नजर डालते हैं। यहाँ कोरोना के एक्टिव मरीजों की बात करें तो यह आंकड़ा एक लाख आठ हजार दो सौ दो है। अब तक तीन लाख तिहत्तर हजार दो सौ इकसठ रिकवरी हो चुकी है, जबकि मरने वालों की संख्या 2642 तक पहुँच गई है। वहीं बिहार में कोरोना के पिछले 24 घंटों में सरकारी आंकड़ों के हिसाब से बिरासी लोगों की मौत हुई है, जो कल के मुकाबले दो अधिक है, जबकि 10,905 लोग इलाज के बाद ठीक हो चुके हैं। वहीं 2,802 एक्टिव केसेस सामने आए हैं। बात अगर हम उत्तर बिहार की करें तो पूर्वी चंपारण जिले में अब तक कोरोना संक्रमण के क्या कुछ हालात है, रणधीर कुमार बता रहे हैं।
अभी वो दौर चल रहा है जब हमें विश्वास रखना है कि कोरोना आया है तो जाएगा भी, लेकिन तब तक हमें धैर्य रखने की ज़रूरत है। आपको याद होगा कि कोरोना की पहली लहर लगभग सात महीने बाद कंट्रोल में आई थी, लेकिन तब हम इस महामारी से अनजान थे। अब डॉक्टर इस बीमारी को समझ चुके हैं, वैक्सीन बन चुकी है, तमाम तरह की कोशिशें जारी है। बस हमें अपने कर्तव्यों का पालन करते हुए कोरोना गाइडलाइंस का अनुपालन करना होगा, अपने घरों में रहना होगा, मास्क लगाना होगा, साबुन और सैनिटाइजर का इस्तेमाल करना होगा, सामाजिक दूरी का ख्याल रखना होगा, क्योंकि कोरोना से डरना नहीं, लड़ना है और जीतना है।
शनिवार को शाम आई रिपोर्ट के मुताबिक पूर्वी चंपारण जिले वासियों को थोड़ी राहत जरूर मिली है, क्योंकि शनिवार को जिले में पॉजिटिव मिलने वाले मरीजों के मुकाबले ठीक होने वालों की संख्या ज़्यादा है। शनिवार की रिपोर्ट के मुताबिक जिले में अठारह लोगों का कोरोना जांच किया गया, जिनमें 242 लोग कोरोना के नए संक्रमित मरीज मिले, जबकि दो सौ छिहत्तर कोरोना संक्रमितों को डिस्चार्ज किया गया। इसी के साथ जिले में मरीजों का आंकड़ा 12,503 हो गया है। वहीं चौहत्तर मरीज मोतिहारी शहर में मिले हैं, यानी अभी मोतिहारी शहर हॉटस्पॉट बना हुआ है। अभी जिले में एक्टिव कोरोना मरीजों की संख्या 2508 है। वहीं जिले में कोरोना से मरने वालों की संख्या 46 है।
सिवान की बात कर लें तो वहाँ से थोड़ी राहत भरी खबरें आ रही है। कोरोना संक्रमण के बढ़ते ग्राफ में वहाँ थोड़ी सी ब्रेक जरूर लगी है। क्या है वहाँ की स्थिति, देखिए रिपोर्ट।
कोरोना संक्रमण की अगर बात करें तो सीवान में एक मई को जो सरकारी आंकड़े मिले हैं उसके अनुसार पॉजिटिव केस की संख्या 9,722 बताई गई है। वहीं डिस्चार्ज पेशेंट की बात करें तो 7,335 ऐसे मरीज हैं जिनका इलाज करने के बाद छुट्टी कर दी गई है। डेथ की अगर बात करें तो वही आंकड़ा रुका हुआ 55 पे दिख रहा है जो सरकारी आंकड़े मिले हैं उसके अनुसार। तो ये एक खुशखबरी की बात है कि सीवान में डेथ का रेशियो अभी फ़िलहाल थमा दिख रहा है। लेकिन अगर एक्टिव मरीजों की बात करें तो आज भी सीवान में 2332 ऐसे मरीज़ हैं जो एक्टिव बने हुए हैं। वहीं दूसरी ओर सीवान के एक मशहूर दरबार निवासी नसीमुल हक उर्फ नसीम बाबू, जिनकी उम्र छिहत्तर वर्ष थी, उनकी भी मृत्यु हो गई है। हालांकि यह स्पष्ट नहीं हो सका है कि उनकी मृत्यु जो है वो कोरोना के कारण हुई है, लेकिन पारिवारिक सूत्रों के अनुसार लक्षण वही दिखाई दे रहे थे। टेस्ट के रिपोर्ट आज ही उनके आने थे, लेकिन उसके पहले वो दुनिया से अलविदा हो गए। वहीं कोरोना संक्रमण के कारण सीवान के पूर्व सांसद डॉक्टर मोहम्मद शहाबुद्दीन की मृत्यु एक मई को दिल्ली के पंडित दीनदयाल उपाध्याय अस्पताल में हो गई थी। हालांकि उनके समर्थकों को पूरी उम्मीद थी कि उनके पार्थिव शरीर को सीवान उनके पैतृक गांव प्रतापपुर में लाया जाएगा, लेकिन कानूनी अड़चनों के बावजूद उनके पार्थिव शरीर को सीवान नहीं आने की इजाज़त मिलने से उनके समर्थकों में मायूसी और निराशा ही हाथ लगी।